नमस्कार, मैं doctor Rashid Taj, Rama medical college internal medicine department. आज हम बात करेंगे asthma के ऊपर। asthma क्या है? सांस नालियों की सूजन या उसका सिकुड़ना, इसे हम लोग asthma बोलते हैं। होता क्यों है ये? कई एक बार ये जेनेटिक होता है, पर कुछ ट्रिगरिंग फैक्टर होते हैं जिन्हें हमें आइडेंटिफाई करना पड़ता है, जैसे ठंडे का मौसम, धूल, मिट्टी, धुआं, कई एक बार कुछ दवाइयाँ, जिसमें बहुत कॉमन दवाई जो है वो दर्द की गोली जैसे निमोस्लाइड वगैरह या कोई बीटा ब्लॉकर लेते हैं तो इससे asthma ट्रिगर हो सकता है। asthma होने पे क्या दिक्कत होती है? सांस फूलने लगता है, हम परेशान हो जाते हैं, घबराने लगते हैं, पाल्पिटेशन या धड़कन बढ़ जाती है, पूरा सेंटेंस हम बोल नहीं पाते हैं, पसीना आने लगता है। इससे हम बचे कैसे? हमें सबसे पहले ट्रिगरिंग फैक्टर को रोकना है। ट्रिगरिंग फैक्टर ये वो है जो asthma के अटैक को ट्रिगर कर दे या जो asthma के अटैक को बढ़ा दे। हमें धूल से बचना है, वो चीजें नहीं खानी है जिससे asthma ट्रिगर होता है। इसके लिए जब भी asthma ट्रिगर हो हमें ये ध्यान देना है कि हम कैसे एनवायरनमेंट में थे, हमने क्या खाया था, हमने कोई अलग दवाई तो नहीं ली थी। इसके अलावा अगर हम बाहर जाते हैं, हमें asthma है, ठंड का मौसम है, तो अपने आप को कवर करना है, बहुत ज्यादा धूल में या फूल बागीचे की तरफ नहीं जाना है। कई एक बार ये जानवरों के पर या रुएं से होता है, तो हमें जानवरों से दूर रहना है। ट्रीटमेंट बहुत सारे अवेलेबल है, हमें डॉक्टर से संपर्क करना है। There are varieties of inhaler, newer injections and newer medicines are available. आज हमारे पास दूसरे वैक्सीन्स भी अवेलेबल हैं जो asthma के साथ अगर किसी को इन्फेक्शन हो जाता है उसे बचाया जा सकता है। कौन लोग हैं जो इन्फेक्शन के प्रोन हैं? जैसे बूढ़े, बच्चे या जिनकी इम्यूनिटी कमजोर है, वो इन्फेक्शन से प्रोन है, तो उन्हें न्यूमोकोकल, इन्फ्लुएंजा वैक्सीन, ये दोनों वैक्सीन मौसम चेंज होने के दौरान लेना चाहिए। और बाकी जो नॉर्मल प्रैक्टिकली आजकल हम लोग कर रहे हैं, हाथ धोना, मास्क लगाना और भीड़ से बचना, ये करते रहें, स्वस्थ रहें। नमस्कार।